आपकी स्क्रीन के सामने आपको एक फोटो दिखाई दे रही होगी और मुझे लगता है कि आप सभी लोग इन्हें जानते भी होंगे। आप लोगों ने इन्हें क्रिकेट के क्षेत्र में भी देखा होगा और आप लोगों ने इन्हें राजनीति के क्षेत्र में भी देखा होगा। जो हमारा पड़ोसी है देश पाकिस्तान की बात कर रहा हूं, उसी देश के प्रधानमंत्री हैं इमरान खान। अब देखिए पाकिस्तान का दुर्भाग्य कहिए या वहां की जनता का दुर्भाग्य कहिए, आप देखिए पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की गद्दी पर पूरा कोई भी टर्म पूरा नहीं कर पाता है, यानी कि अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाता है। और आप देखिए इमरान खान के खिलाफ एक बार अविश्वास प्रस्ताव आ चुका है, लेकिन उस बार तो ये अपनी गद्दी बचा चुके थे, लेकिन अभी ऐसा माना जा रहा है कि इनकी गद्दी पर फिर से एक तरह से आप देखिए इनके गद्दी से हटने की जगह कुछ ज़्यादा ही दिखाई देने लगी है और अब फिर से इनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया जा रहा है। अब अविश्वास प्रस्ताव कहने का मतलब यही होता है कि आप सोचिए कि इनके पास अब बहुमत नहीं बचा हुआ है और यही क्या रहता है कि आप देखिए संसद में जो वहाँ की संसद होगी उसमें वोटिंग होगी और उसके बाद ही मालूम चलेगा कि इनके पास बहुमत है या ये अपना बहुमत खो चुके हैं। अगर खो चुके होंगे तो अपना प्रधानमंत्री पद छोड़ना पड़ेगा, अगर नहीं खोए होंगे तो आगे भी प्रधानमंत्री बने रहेंगे। ठीक है, तो आज हम लोग इमरान खान के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। और आप सभी जानते हैं कि हमारा पड़ोसी है और पड़ोसी देश में अगर कोई राजनीतिक उठापटक हो रही है तो हमें तो फिलहाल मालूम होना चाहिए और कैसा पड़ोसी है आप सभी जानते हैं। यह है पाकिस्तान, आपको देखने को मिलेगा। उन्नीस सौ सैंतालीस तक आप देखिए हम लोग अंग्रेजों के अंडर में थे, लेकिन कुछ लोगों के व्यक्तिगत हितों के कारण, स्वार्थ के कारण भारत से अलग करके पाकिस्तान एक नया देश बनाया गया था। पहले आपको बता दूं कि जो बांग्लादेश है ना आपके पड़ोसी, ये भी पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान ने हमसे टक्कर ली और उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी। और आप देखिए इंदिरा गांधी ने आप देखिए कि पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए और नए देश के रूप में बांग्लादेश उभर के आया था। तो केवल अभी आपको यही क्षेत्र पाकिस्तान का देखने को मिलेगा। और अपने राज्यों की बात करें तो गुजरात की सीमा भी आप देखिए पाकिस्तान से लगती है, राजस्थान की भी लगती है, पंजाब की भी लगती है, जम्मू कश्मीर की भी लगती है, लद्दाख की भी लगती है। जो पीओके वाला हमारा हिस्सा जो पाकिस्तान के कब्जे में है ना, उस पर हमारी, उसी से हमारी सीमा लद्दाख की भी लगती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। भारत के और पड़ोसियों को देखना है तो श्रीलंका हो गया, ये बांग्लादेश हो गया, म्यांमार हो गया, भूटान हो गया, नेपाल हो गया, चाइना हो गया, अफगानिस्तान हो गया यहाँ, ठीक है। और ये आप देखिए क्या देखना है आपको? कुछ समय पहले आपने देखा होगा म्यांमार में भी तख्ता पलट हुआ था। और एक बात और आपको बता दूं, अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अपने पड़ोसी देशों के बारे में याद रखा करिएगा कुछ पॉइंट, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में आते रहते हैं। अगर हम लोग imran khan की बात करें तो आपके सामने स्क्रीन पर imran khan दिख रहे हैं आपको। इनके नाम की, वास्तविक नाम की बात करें तो अहमद खान नियाजी इमरान इनका नाम है, लेकिन इनका प्रसिद्ध नाम है imran khan और लोग इन्हें imran khan के नाम से जानते हैं। इनका जन्म होता है 5 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को लाहौर पाकिस्तान में इनका जन्म हुआ था। कहाँ? लाहौर पाकिस्तान में। इनके पिता की बात करें तो इकराम मुल्ला खान इनके पिता का नाम और शौकत खानुम इनकी माता का नाम। इनकी पत्नियों की बात करें तो बुसरा मनिका और रहम खान इनकी पत्नियों का नाम है। इनके बच्चों की बात करें तो कासिम खान और सुलेमान खान इनके बेटे हैं। और धर्म की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि मुस्लिम है, इस्लाम है इनका धर्म है। स्कूल की शिक्षा की बात करें तो रॉयल ग्रामर स्कूल इंग्लैंड से इन्होंने अपनी शिक्षा ली हुई है। और कॉलेज की बात करें तो ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय इंग्लैंड से इन्होंने अपनी शिक्षा ली हुई है। और शिक्षा की बात करें तो ग्रेजुएट हैं, ठीक है। और पार्टी की बात करें यानी कि इनकी राजनीतिक पार्टी है पाकिस्तान तहरीक ए, ठीक है। और अभी आप जानते हैं कि वर्तमान में अभी तक पाकिस्तान के प्रधानमंत्री पद पर हैं और आगे क्या होता है ये तो आने वाला कल ही बताएगा। और इसके लिए सबसे अच्छी बात है कि आप लोग सोशल मीडिया पर हैं, आप लोग न्यूज़ देखते रहते हैं, आप लोग पेपर पढ़ते रहिए तो आप लोगों को आगे की जानकारी मिलती रहेगी। अगर हम लोग imran khan की क्रिकेटर करियर की बात करें क्रिकेट के क्षेत्र में, तो इमरान ने 16 साल की उम्र में से ही क्रिकेट खेलना प्रारंभ किया था और इन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की ब्लूज क्रिकेट टीम में अपनी जगह बनी। और इमरान ने 1971 में बर्मिंघम में बर्मिंघम में इंग्लैंड के खिलाफ अपना पहला टेस्ट मैच खेला था और 3 साल बाद इंग्लैंड के खिलाफ इन्होंने वनडे मैच में हिस्सा लिया था और ये दुनिया के सबसे तेज गेंदबाज माने जाते हैं। और 1976 में पाकिस्तान लौट आए और 1976-77 में इन्हें राष्ट्रीय टीम की तरफ से खेलना शुरू किया। 1982 में इन्होंने 9 टेस्ट में तेरह दशमलव उनतीस रन पर बासठ विकेट मिले थे और ये ऑल टाइम टाइम बॉलिंग रैंकिंग में तृतीय स्थान पर माने जाते थे। और आप सभी लोगों ने सुना होगा कि एक ते, तेज गेंदबाज हैं imran khan, ठीक है। और इन्होंने सब 75 टेस्ट मैच में 3000 रन और 300 विकेट प्राप्त किए। इनका सबसे अधिक स्कोर 136 रन का है। इन्होंने टेस्ट क्रिकेट में तीन सौ बासठ क्रिकेट विकेट लिए और पाकिस्तान के पहले बॉलर और विश्व के चौथे बॉलर बने।
इन्होंने 175 वनडे मैच खेले और तैंतीस दशमलव चार इकतालीस के एवरेज से तीन हज़ार सात सौ नौ रन बनाए और इन्होंने वनडे मैच में अधिकतम 102 रन बनाए हुए हैं। स्कोर है इनका सबसे ज्यादा। 30 साल की आयु में इन्होंने उन्नीस सौ बयासी में इन्हें क्रिकेट टीम का कप्तान बनाया गया था और बतौर कप्तान इन्होंने 48 टेस्ट मैच खेले और 14 में जिसमें जीत दर्ज की थी। कितने? 14 में। खान ने, imran khan ने इंग्लैंड के खिलाफ मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में खेले गए अपने अंतिम ओडीआई उन्नीस सौ बानवे के विश्व कप के ऐतिहासिक फाइनल के 6 महीने बाद क्रिकेट से संन्यास ले लिया था और उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ बानवे में imran khan की कप्तानी में पाकिस्तान ने पहला वर्ल्ड कप जीता था। तो याद रखिएगा इनके नाम एक वर्ल्ड कप भी है। कप्तानी के दिनों को याद करते हुए imran khan कहते हैं कि जब ये क्रिकेट टीम का कप्तान बना था तो मैं इतना शर्मीला था कि सीधे टीम से बात नहीं कर सकता था और इस इन्हें प्रबंधक से कहना पड़ता था कि सुनिए, क्या आप उनसे बात कर सकते हैं, यह बात जो इन्हें उनसे व्यक्त करना चाहता हूं। तो ये भी इनकी कहानी रही है imran khan की। अब बात आती है राजनीतिक करियर की, तो imran khan की क्रिकेट के साथ राजनीति में भी अपनी जगह बनाई। उन्नीस सौ बानवे में ये क्रिकेट से सन, क्रिकेट से राजनीति में आ जाते हैं और इन्होंने 25 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे में पाकिस्तान में तहरीक ए इंसाफ अर्थात न्याय के लिए इंसाफ नामक पार्टी भी बनाई थी। खान ने उन्नीस सौ निन्यानवे में आप देखेंगे जनरल परवेज मुशर्रफ के सैन्य तख्ता पलट का समर्थन किया, लेकिन 2002 में कि आम चुनाव से कुछ महीने पहले उनके राष्ट्रपति पद की भर्त्सना की थी। और आप देखिए अभी भी सैन्य तख्ता पलट कुछ मायने रख रहा है। और पाकिस्तान में ऐसा लगता है कि आप देखिए कि वहां की सरकार को, वहां की जो सरकार को कौन चलाता है, वहां की सेना चलाती है। और ये हस्त-, हस्तक्षेप आप लोगों को दिखाई भी देगा, अलग से ही दिखाई देता है। इमरान पाकिस्तान में प्रधानमंत्री पद के लिए प्रबल दावेदार माने जा रहे थे, लेकिन इन्हें सफलता प्राप्त नहीं हुई और उनकी पार्टी दूसरे स्थान पर रही थी। ये चार जगह से चुनाव में खड़े हुए थे, जिनमें से तीन जगह से तो ये जीत गए थे, लेकिन चौथी जगह थी लाहौर, जहां से इन्हें हार का सामना करना पड़ा था। अक्टूबर 2002 में ये चुनाव में खड़े हुए और मियां वली से संसद सदस्य बने थे। फिर आप देखेंगे बाईस वर्षों के बाद imran khan की पार्टी ने जुलाई 2018 में एक बड़ी जीत हासिल की थी और तहरीक ए इंसाफ पीटीआई के नेता imran khan pakistan के प्रधानमंत्री बने और अभी तक ये प्रधानमंत्री के पद पर हैं। इन्हें कुछ पुरस्कार सम्मान भी मिले हुए हैं, इन्हें भी याद रखिए। उन्नीस सौ बानवे में imran khan के कंधों में चोट लगने से तकलीफ थी, इसके बावजूद विश्व कप जीतने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी इन्होंने। ऑलराउंडर ट्रिपल में ये तीसरे स्थान पर हैं और जिसमें इन्होंने 3000 रन और 300 विकेट शामिल हैं।
और 1976 में और 1980 में इन्हें क्रिकेट में ऑलराउंडर होने के लिए the cricket society Wetherell award से भी सम्मानित किया गया था। 1985 में इन्हें ससेक्स क्रिकेट सोसाइटी द्वारा प्लेयर ऑफ द ईयर का अवार्ड भी मिला था। 2004 में इन्हें अच्छा कार्य अच्छा कार्य करने और दान के कार्य करने के लिए लंदन में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड देकर भी सम्मान किया गया था इनका। इन्हें देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान हिलाल ए इम्तियाज भी मिला हुआ है। जिस तरह से हम लोग भारत रत्न कहते हैं ना, उसी तरह से पाकिस्तान का ये सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। इन्होंने पाकिस्तान में पहला कैंसर हॉस्पिटल बना, बनाया और इन्हें 2007 में मानवतावादी पुरस्कार भी मिला था। 2012 में इन्हें मैच ऑफ द ईयर घोषित किया गया था और ग्लोबल पोस्ट के द्वारा शीर्ष नेताओं की सूची में तीसरे स्थान पर इन्हें रखा गया था। कितने? तीसरे नाम। इनकी कुछ बुक्स भी हैं, किताबें भी हैं। एक तो इनकी किताब का नाम है the autobiography of Imran Khan. एक इनकी बुक का नाम है इमरान खान क्रिकेट स्कल्स, ठीक है। और एक इनकी बुक है Indus journey a personal view of Pakistan. एक इनकी बुक का नाम है ऑल राउंड व्यू। एक इनकी बुक है warrior race a journey through the land of tribal वत पत हंस, ठीक है। एक पाकिस्तान ए पर्सनल हिस्ट्री भी इनकी ही बुक है, इनकी ही किताब है। इनसे कुछ विवाद भी जुड़े रहे हैं। इमरान का क्रिकेट करियर कई विवादों से घिरा रहा है। इन पर मैदान में बॉल से छेड़छाड़ करने के आरोप भी लगते रहे। 1981 में एक मैच के दौरान बॉल को बोतल के ढक्कन से खुरचने के कारण इन पर मुकदमा दायर हुआ, लेकिन जीत ने इन्हीं की जीत हुई थी। इमरान खान जब क्रिकेट खेलते थे तब उन्हें प्ले बॉय कहा जाता था और इन्होंने बेटे अरबपति जेम्स गोल्ड स्मिथ की बेटी जमीमा से निकाह किया और फिर इनका तलाक हो गया था। इसके बाद इन्होंने रह, रहम खान से शादी की और 10 महीने में तलाक ले लिया। इमरान खान की शादियों और तलाक हमेशा सुर्खियों में बनी रहते हैं। क्या बनी रहते हैं? शादियों के कारण भी आप देखिए ये चर्चा में बने रहते हैं। और कुल मिला के यही कहानी है इमरान खान की। आपके पड़ोसी देश के कोई प्रधानमंत्री है जिसकी कुर्सी हिल रही हो तो मुझे लगता है कि उस देश के बारे में आपको जानना चाहिए और उस देश के प्रधानमंत्री नेता के बारे में भी जानना चाहिए। और वैसे भी हम लोग देश में जो भी चर्चा में अपने देश की बात कर लीजिए या दुनिया में जो भी व्यक्ति चर्चा में रहता है उसके बारे में बात करते रहते हैं। आपके मन में भी किसी का नाम हो तो आप लोग बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।